गिरती कीमत की मार झेल रहे गन्ना किसानों को इस साल राहत मिल सकती है। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चीनी का जो ग्लट यानी ज़रूरत से ज़्यादा उपलब्धता बनी हुई थी, वो स्थिति अब खत्म हो गई है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चीनी की मांग में अब बढ़ोतरी देखी जा रही है। साथ ही पहले सूखे और बाढ़ में बाद में लगातार बारिश के चलते महाराष्ट्र और कर्नाटक में इस साल गन्ने का उत्पादन भी घटा है। इंडियन शुगर मिल्स एसोसिएशन यानी इस्मा के मुताबिक इस साल बीते साल के मुकाबले 21 प्रतिशत कम यानी 260 लाख टन चीनी उत्पादन होने का अनुमान है। हालाँकि घरेलू बाजार की खपत के लिए चीनी का पर्याप्त स्टॉक मौजूद है। इसी तरह 2019-20 में वैश्विक स्तर पर चीनी उत्पादन 1756 लाख टन और मांग 1876 लाख टन रहने की संभावना है, यानी चीनी का उत्पादन इसकी मांग से 120 लाख टन कम रहने वाला है। इन तमाम फैक्टर्स को देखते हुए जानकारों ने गन्ने की मौजूदा कीमत बढ़ाने की मांग उठाई है। और इस खबर पर और ज्यादा जानकारी लेते हैं किसान नेता पुष्पेंद्र चौधरी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। पुष्पेंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका किसान बुलेटिन में। ये बताइए, तमाम फैक्टर्स हमने सामने रखे, क्या ये परफेक्ट समय है कि गन्ने का भाव बढ़ाया जाए?
देखिए, पिछले दो साल से केंद्र सरकार ने जो एफआरपी घोषित करती है और उत्तर प्रदेश सरकार जो अपने यहाँ पर एसएपी घोषित करती है, उसमें रेट इन्होंने नहीं बढ़ाया है।
हम्म।
यदि दो साल तक किसी चीज़ का रेट ना बढ़ाया जाए तो वास्तविक रूप से उसका जो रियल वैल्यू है वो इन्फ्लेशन की वजह से, मुद्रास्फीति की वजह से घट जाता है, यानी रेट वास्तव में घटा दिया गया है।
हम्म। हम्म।
पहली बात तो है ये। दूसरा, इन्होंने उस वक्त ये कहा था कि भाई गन्ना उत्पादन, चीनी उत्पादन ज़्यादा है और हमारे यहाँ पर बम्पर वो रखे हुए स्टॉक पड़ा हुआ है, तो उस कारण से बहाना बना करके इन्होंने उसका जो है रेट बढ़ाने का काम नहीं किया।
हम्म। स्टॉक है जी। हम्म।
ये बात ठीक है कि 332 लाख टन का उत्पादन पिछले साल चीनी का हुआ था, जबकि मांग हमारे यहाँ 260 लाख टन के आसपास होती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस साल वो उत्पादन घटने वाला है, क्योंकि जो महाराष्ट्र है वहाँ 107 लाख टन की जगह लगभग 55 लाख टन और कर्नाटक में भी 44 लाख टन की जगह 33 लाख टन उत्पादन होने की संभावना है और पूरे देश में 260 लाख टन चीनी उत्पादन होगा, जो हमारी मांग को पूरा ही कर पाएगा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो हमारे पास जो है एक एक्सपोर्ट के लिए एक इन, इन, इंसेंटिव बनता है।
एक अच्छी संभावना, विंडो है।
जी जी जी
ये बताइए कि अगस्त में भी सरकार ने तोहफा दिया था, सरकार ने कहा था कि इस कुछ 60 लाख टन चीनी के निर्यात को मंजूरी दी थी और बोला था कि इस पर हम अच्छी खासी सब्सिडी दे रहे हैं और उसका सीधा का सीधा जो फायदा है वो किसानों के खाते में डाला जाएगा। तो अब जैसे आप कह रहे हैं कि एक परफेक्ट टाइम है, एक विंडो है, तो अब किसानों को ये मिलने की कुछ उम्मीद जगती है?
बिल्कुल। देखिए, इस साल 143 लाख टन का हमारे पास चीनी का ओपनिंग स्टॉक था।
क्योंकि उत्पादन मैंने बताया 260 लाख टन हमारी मांग के अनुरूप रहेगा, तो हम जो अभी बनेगी उसको कच्ची चीनी में परिवर्तित करके एक्सपोर्ट होता है वो जनरली।
जी।
तो इस साल की जो चीनी बनेगी उसको हम मैक्सिमम 60 लाख या 70 लाख टन एक्सपोर्ट यदि कर भी दें तो अपनी घरेलू मांग को पूरा करने के बावजूद भी हमारे पास चीनी सीजन के एंड में लगभग 75-80 लाख टन चीनी बची रहेगी।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए बहुत अच्छी बात है।
हम्म।
और बाहर विदेश में इस बार उत्पादन कम हुआ है, मांग से और उत्पादन के बीच में 120 लाख टन का अंतर है। तो इस वजह से जी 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 इस वक्त जी बिल्कुल हम
हम्म, तो डिमांड सप्लाई का जो फॉर्मूला है वो परफेक्ट इस वक्त हमारे हक में जाता है, मगर क्या चीनी मिल्स इसके लिए राजी होंगी?
देखिए, जब दो साल से इन्होंने ये कह करके कि ज्यादा उत्पादन है रेट नहीं बढ़ाया, तो अब कम उत्पादन है तो उन्हीं के लॉजिक से रेट बढ़ना चाहिए। और वैसे भी दो साल तक रेट ना बढ़ाने का मतलब है कि आपने वास्तविक रूप से उसका रेट घटा दिया है।
हम्म। हम्म।
और एफआरपी भी मैं आपको बता दूं, पिछले साल होशियारी करते हुए सरकार ने एफआरपी जो साढ़े नौ परसेंट पर मिलती थी आधार जो रिकवरी, उसकी जगह दस परसेंट कर दी।
हम्म। हम्म।
इसी से तेरह चौदह रुपए का अंतर पड़ जाता है रेट में, कम हो जाता है रेट, घट जाता है।
हम्म। हम्म।
तो ये उत्तर प्रदेश की सरकार हो चाहे केंद्र की सरकार हो, हमारी ये मांग है कि अब माकूल समय है कि गन्ना किसान जो परेशान है, लागत लगातार बढ़ी है, तो अब कम से कम जब उत्पादन कम हो रहा है तो आप कम से कम जो है रेट ऐसा करिए चार सौ रुपए के आसपास का, क्योंकि तीन सौ रुपए लागत आ रही है और डेढ़ गुना का वायदा आपका था लागत का, यानी साढ़े चार सौ रुपए तो आपके मुंह से जो आपने वायदा किया था मिलना चाहिए, तो कम से कम चार सौ रुपए ही दे दो।
हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। जी। तो अभी अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की तो वहाँ अभी भी कुछ साढ़े तीन सौ करोड़ रुपया बकाया है, साढ़े तीन हजार, माफ कीजिए।
साढ़े तीन हजार के आसपास। जी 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 पिछले साल तैंतीस हजार करोड़ का गन्ना लगभग सप्लाई किया था उत्तर प्रदेश में किसानों ने, उसमें से बत्तीस सौ तैंतीस सौ रुपए का अभी भी बकाया है मूल ही धन पिछले साल का।
हम्म। हम्म।
यदि इसके ऊपर जो ब्याज, जो गन्ना आदेश है उसके अनुसार चौदह दिन के ऊपर जो ब्याज दे है वो जोड़ दिया जाए तो ये पाँच छह हजार करोड़ की फिगर बन जाती है, तो वो इन्होंने नहीं दिया है।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं गन्ना नीति पर इन्हों इनको जो है पुनर्विचार करने की आवश्यकता है।
और जो ये Ethanol की बात होती है उसके लिए भी तमाम इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं, तो अब आपको क्या लगता है कि वो डाइवर्ट कर पाएंगे Ethanol को सही? क्योंकि अल्टीमेटली पैसा जुटाने की बात हो रही है, सारे फैक्टर्स हक में है, Ethanol से भी अगर पैसा जुटाया जाता है तो अल्टीमेटली किसानों के जो बकाया भुगतान है वो हो पाएंगे। हमने जैसे लखीमपुर खीरी में देखा एक किसान जो है उसने आत्महत्या कर ली, गन्ना किसान था, तो अब इनके दिन कब सुधरेंगे?
देखिए इसमें दो दो कदम उठाने की आवश्यकता है। जब ज़्यादा बम्पर उत्पादन हो तो हमारी मांग जो चीनी की है उसको चीनी बना लें, बाकी गन्ने का उपयोग या तो Ethanol में कर लें या और शराब वगैरह जो बनती हैं उस तरह की स्पिरिट्स बनती हैं उसमें कर लें, जो भी बेनिफिशियल हो आ, मिलों के लिए, ताकि गन्ना किसान को पेमेंट मिले।
हम्म। हम्म।
दूसरा बहुत महत्वपूर्ण, गन्ने का पचहत्तर, चीनी का पचहत्तर परसेंट जो उपयोग है वो कमर्शियल होता है। और जैसे तरह तर, हाँ, तो तरह तरह के जो उत्पाद हैं जैसे मिठाइयाँ हैं, च्यवनप्राश हैं या और तरह तरह की चीज़ें, उसमें साठ सत्तर परसेंट तक चीनी होती है।
ड्यूअल पॉलिसी की आप बात कर रहे हैं, प्राइसिंग या हम्म।
तो वो पंद्रह बीस रुपए की चीनी को पाँच सौ रुपए किलो में बेच देते हैं। तो हमारी ये मांग है कि जैसे घरेलू सिलेंडर और कमर्शियल सिलेंडर के रेट अलग अलग होते हैं, कमर्शियल सिलेंडर ज़्यादा होता है।
हम्म। हम्म।
तो अगर हम इसका रेट कमर्शियल उपयोग में लाने वाले का जो 75 परसेंट यूसेज कर रहे हैं इस देश में चीनी का खपत कर रहे हैं, उसका यदि हम ज़्यादा कर दें तो अच्छा अच्छी कीमत मिलों को भी मिल जाएगी और किसान को मिल जाएगी और आम उपभोक्ता के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
हम्म। हम्म। ये बताइए कि अक्टूबर में ही एक हुंकार रैली हुई थी उत्तर प्रदेश में, एक बड़ी रैली, गन्ना किसान उसमें शामिल हुए और उन्होंने बोला कि दाम तुम्हारे, फसल हमारी, ये अब नहीं चलेगा, हम खुद दाम तय करेंगे।
जी।
तो अब उस फ्रंट पर आपको क्या लगता है, क्या हो सकता है?
देखिए, क्योंकि ये फसल ऐसी है कि इसको इसको और कोई नहीं ले सकता है, ये मिलों में ही जाएगी या कोल्हू में जाएगी, कोल्हू वाले का और कम रेट होता है, तो किसान भी मजबूर हैं कि भाई ये इन्हीं को दे, क्योंकि वो वैसा भी नहीं है कि गन्ना काट के आपने स्टोर कर लिया, बाद में बेच देंगे, महंगा रेट हो जाएगा, बाद में भी बेचेंगे तो किसको बेचेंगे, इन्हीं को बेचना पड़ेगा, बाद में तो बेचने का पहले सवाल ही नहीं उठता।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए मजबूरी है कि किसान इन्हीं को दे सकता है, इसी चीज़ का फायदा उठा करके।
बिल्कुल।
और ये तो सरकार के जब हाथ में है कि उन्होंने पिछले साल तीन सौ पंद्रह रुपये का रेट घोषित किया था, दो साल से रेट बढ़ाया नहीं, तो इस बार कम से कम रेट अच्छा यदि कर देंगे तो इसमें सभी का लाभ होगा।
हम्म।
और ड्यूअल प्राइसिंग आप करें, कमर्शियल इस्तेमाल करने वाले, चीनी इस्तेमाल करने वालों से ज़्यादा पैसे लीजिए और आम घरेलू उपभोक्ता से सामान्य पैसे लीजिए, तो किसानों का भी भला, देश का भी भला।
हम्म।
और Ethanol उत्पादन अगर आप करेंगे तो आपकी जो पेट्रोलियम पदार्थ का इंपोर्ट है वो भी कुछ कम होता है, आपकी विदेशी मुद्रा भी बचती है, तो सबको इससे लाभ हो सकता है।
जी। बिल्कुल। तो यानी जो पूरी पॉलिसी है, जिस तरह से पुष्पेंद्र जी ने इन बातों को सामने रखा, एक तरह से ये सलाह दी है, अब आने वाले दिनों में रेट्स आने वाले हैं, तो ये जो तमाम मुद्दे हैं, जो खास खास बात इस चर्चा से निकल कर आई है, उन पर ध्यान देने की ज़रूरत है, तब जाकर जो किसान हैं वो अपने दुखों से उबर पाएंगे और एक सही नीति गन्ने के मामले में, गन्ना उद्योग को, चाहे वो चीनी मिल हो या गन्ना किसान, उनके हक में बन पाएगी।